सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant चैनल को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली रियलमी वालों ने अपने Realme C12 and C15 के अंदर Realme UI 2.0 का C.12 का न्यू अपडेट जो है रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को करने के बाद क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं और इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं Realme C12 and C15 का मॉडल नंबर RMX 2189 है एंड RMX 2180 है। और यहाँ पर आपको C.12 का न्यू वर्जन देखने को मिलता है और इस अपडेट का जो साइज है 307 MB का है और ये आपको ऑफिशियल वर्जन देखने को मिलता है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर यहाँ पर आपको अप्रैल और मई का integrate I mean May fifth 2022 के साथ करंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को लेगिंग इशू देखने को मिलता था, फोन जो है बहुत ही ज्यादा लेग करता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज या बग्स की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेंसर के अंदर। यहाँ पर दोस्तों अगर आप कॉल वगैरह करते हैं या कॉल आता है तो आप जैसे ही कान के पास अपना फोन जो है लगाते हैं, ईयर में आप अपना फोन लगाते हैं, तो आपका जो फोन का स्क्रीन है वो ऑफ नहीं होता है, स्क्रीन जो है ऑन रहता है। कॉल करने के टाइम पर भी वो ऑफ नहीं होता है। तो ये प्रॉब्लम जो है इस अपडेट के साथ देखने को मिलता है प्रॉक्सिमिटी सेंसर के अंदर। लेकिन दोस्तों ये प्रॉब्लम कुछ कुछ यूजर को ही देखने को मिलता है, सभी यूजर को देखने को नहीं मिलता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले बग्स या चेंजेस की, तो यहाँ पर दोस्तों इस अपडेट के बाद किसी किसी यूजर का जो वाइब्रेशन मोटर है वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रहा है, कभी कभी वर्क करता है, कभी वर्क नहीं करता है। तो इस टाइप से ये प्रॉब्लम इस अपडेट के बाद देखने को मिलता है, लेकिन कोई कोई यूजर को ही ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों बात की जाए अगले बग्स या चेंजेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों वाईफाई कनेक्टिविटी के अंदर। यहाँ पर दोस्तों जो वाईफाई कनेक्टिविटी है वो ऑटोमेटिक कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। अगर आप दो वाईफाई यूज करते हैं तो जैसे ही एक वाईफाई ऑफ होता है तो दूसरे वाईफाई में वो स्विच नहीं हो पा रहा है, प्रॉपरली कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो ये प्रॉब्लम भी इस अपडेट के साथ देखने को मिलता है किसी किसी यूजर को। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो रियलमी ने यहाँ पर न्यू पर्सनलाइजेशन ऐड कर दिया है। अगर दोस्तों आप होम स्क्रीन से ऐप ड्रावर में जाते हैं तो यहाँ पर जो सर्च बार रहता है ऊपर में, वहाँ पर न्यू पर्सनलाइजेशन ऑप्शन जो है ऐड कर दिया है, जिसके थ्रू आप अपने ऐप्स को और नए कंटेंट को, ऑनलाइन कंटेंट को, मैसेज वगैरह सभी को यहाँ पर से आप सर्च कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप यहाँ पर मैनेज पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको नए ऑप्शन देखने को मिलता है ऐप ड्रावर सेटिंग का, जिसको आप क्लिक करते हैं तो आप न्यू पर्सनलाइजेशन वाले ऑप्शन में चले जाएंगे, जिसको यहाँ से ऑन ऑफ करके आप न्यू पर्सनलाइजेशन ऑप्शन यूज कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप इसको सेटिंग से ऑफ करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले जाना होगा सेटिंग में, फिर home screen and lock screen में। जैसे ही होम स्क्रीन लॉक स्क्रीन में जाएंगे आपको यहाँ पर ऐप ड्राइवर सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप पर्सनलाइज्ड सर्च को ऑन या ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा बात की जाए अगले फीचर्स या चेंजेस की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर नीचे की साइड में रियलमी लैब में डुअल मोड आइडियो। यहाँ पर दोस्तों जो डुअल मोड आइडियो फीचर्स हैं वो पहले भी देखने को मिलता था, लेकिन वो हाइड रहता था और टच करने पर कोई रिस्पॉन्स नहीं होता था। बट यहाँ पर जो डुअल मोड आइडियो है इस अपडेट के बाद हाइड था वो शो हो गया है, और अगर आप उसको टच करते हैं तो आपको काफ़ी क्विकली टच का जो रिस्पॉन्स है वो देखने को मिलता है। और अगर दोस्तों आप dual mode audio features use करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस के साथ ऑडियो जो है सुनाई देता है। तो इस फीचर्स को यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके बेटर कर दिया है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो अगर दोस्तों आप प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते थे, इंस्टॉल करते थे, तो उस टाइम पर होम स्क्रीन में एंड्रॉयड का जो लोगो रहता है उस टाइप से आइकन देखने को मिल जाता था, आइकन बन जाता था। तो उसको इस अपडेट के थ्रू फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अगर आप अभी प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते हैं तो आपको उसी ऐप्स का ही एक्चुअल आइकन्स देखने को मिलता है।
इस अपडेट के साथ। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों, इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो स्लाइटली अपग्रेड देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको काफी स्लो चार्ज देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों आप चार्जिंग करते हैं तो आपको हीटिंग इशू देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ओवरऑल जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो इस अपडेट के बाद खराब देखने को मिल जाता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद गेम स्पेस के अंदर 4D vibration and voice changer features की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं गेम स्पेस के अंदर आपको कोई सा भी 4D vibration and voice changer features देखने को नहीं मिलता है, आपको ओल्ड वाला ही गेम स्पेस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर जो गेम का परफॉर्मेंस है वो अच्छा देखने को मिलता है। जो लेगिंग इशू होता था उसको यहाँ पर फिक्स करके गेम के परफॉर्मेंस को स्लाइटली अपग्रेड कर दिया है, जिससे कि आपको गेम परफॉर्मेंस बेटर देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप गेम खेलते हैं तो आपको काफी ज्यादा हीटिंग इशू देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। तो ये रहा Realme C12 and C15 का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।